17 नौंबर साल 1879 को विश्व की सबसे बड़ी नहरों में से एक स्वेज नहर को आधिकारिक तौर पर खोला गया स्वेज नहर मिश्व में मानो निर्मित समुद्रिस्तरे जलमार गहे यह भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है साल 1808 में फरडिनेंट डिलेशेप्स ने नहर के निर्मान के लिए स्वेज नहर कमपनी का गठन किया इस नहर के लंबाई पनामा नहर के लंबाई से दुगनी होने के बाद भी इसमें पनामा नहर के खर्च का एक तिहाई पैसा ही लगा वर्तमान में स्वेज नहर मिश्र देश के नियंत्रण में है 17 नुवंबर साल 1928 को लाला लाजपत राय का निधन हुआ वे भारत के एक महान स्वतंतरता सेनानी थे उन्हें पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है साल 1928 में साइमन कमिशन के विरोध में एक प्रदर्शन के दोरान हुए लाठी चार्ज में लाला जी बूरी तरसे घायल हो गए और अंत में आज ही के दिन 1928 में शहीद हो गए चंदरशेकर आजाद, भगट सिंग, राजगुरू, सुखदेव और अन्निक करांतिकारियों ने अपने प्रियनेता की हत्या का बदला लेने का निर्णए लिया और एक मेहने बाद ही ब्रिटिश पुलिस अफसर सांडर सकी गूली मार कर हत्या कर दी और लाला जी की मौत का बदला लिया 17 नौंबर साल 2015 से राश्ट्रिय मिर्गी दिवस मनाने की शुरुवात हुई मिर्गी मस्तिश्क का एक क्रोनिक रोग है जिसे बराबर होने वाले दोरे पढ़ने से पहचाना जाता है मिर्गी का उपचार दवाओं और शल्य चिकित्सा के द्वारा किया जा सकता है नेशनल एपिलेपसी डे यानी मिर्गी दिवस मिर्गी के बारे में जागरुकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है विश्व स्वास्त संगठन डबलो एचो के अनुसार विश्व भर में लगभग 50 लाख लोग मिर्गी के रोग से पिली थें जिसमें से 80 प्रतिश्वत लोग विकास शिल देशों में रहते हैं